हाय दोस्तों, मैं दुर्गेश जायसवाल, मेरे YouTube channel E-Learning With Durgesh में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, 18 नवंबर को UPTET की एक बहुत बड़ी परीक्षा प्रदेश में होने जा रही है। इस परीक्षा पे सरकार लगातार लगाम लगाने का प्रयास कर रही है ताकि किसी प्रकार की अनियमितता न होने पाए। उसके लिए लगातार वह अभ्यर्थियों के प्रति कड़े रुख अपना रही है। उसी कड़े रुख के उपक्रम में उन्होंने अभी कल शासनादेश जारी किया है। साथ ही आपके UPTET के प्रवेश पत्र में भी उन कुछ रूल दिए गए हैं, क्योंकि अगर आप उसे फॉलो नहीं करते हैं तो आपको UPTET की परीक्षा से पूरी तरह से वंचित कर दिया जाएगा। तो जैसा कि जो ये पेपर की कटिंग आपके सामने है, यह इलाहाबाद से मतलब प्रयागराज से है। इसमें जिसमें साफ-साफ डॉक्टर मुख्य सचिव डॉक्टर प्रभात कुमार की ओर से विस्तृत दिशा निर्देश दिया गया है। वो कह रहे हैं कि जो 18 नवंबर को पात्रता परीक्षा होने जा रही है, यूपीटीटी होने जा रही है, उसमें किसी भी प्रकार की कोई भी गलती ना हो पाने, क्योंकि अगर गलती होती है तो किसी पूरी तरह से भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह से क्या हो जाएगा, इस सत्र से बाहर जा सकता। इसलिए सरकार चाहेगी कि यह भर्ती प्रक्रिया किसी प्रकार से बाधित न हो या इसमें बाधा न उत्पन्न हो। इसके लिए उन्होंने कुछ दस्तावेज, महत्वपूर्ण दस्तावेज को सम्मिलित किया है, जिसमें परीक्षा कक्ष में पहले तो आपको प्रवेश पत्र चाहिए, मतलब बिना प्रवेश पत्र के अभ्यर्थियों का प्रवेश वर्जित होगा। उसके बाद प्रवेश पत्र में, प्रवेश पत्र के साथ साथ आपने जो आवेदन में अंतिम पहचान पत्र दिया था, जो आवेदन में आपने पहचान पत्र दिया था, voter ID, driving licence, PAN card, तो उसकी भी एक प्रति आपको driving licence, PAN card, passport, voter ID, इसकी भी एक प्रति आपको लेकर की मूल प्रति तथा इसकी मूल प्रति आपको लेकर जानी है। ऐसा नहीं है कि जो आपने दिया उसका प्रिंट आउट, तो जो आपने प्रति उसमें भरा था उसकी मूल कॉपी तथा प्रशिक्षित प्रशिक्षण योग्यता के प्रमाण पत्र, जैसे आप बीटीसी हैं तो बीटीसी के, बीएड हैं तो बीएड के, और या आप अड़सठ हज़ार पाँच सौ में हो गए तो आप अपने बीएससी ऑफिस से आप अपना निकलवा सकते हैं, और उसकी मूल कॉपी या अथवा किसी भी सेमेस्टर की अंक पत्र की मूल या संबंधित प्रशिक्षण संस्था, या तो अगर आपके पास मूल प्रति नहीं है तो आप क्या करेंगे, जैसे थर्ड सेमेस्टर में जो, थर्ड सेमेस्टर जिन्होंने एग्जाम दिया है, जिनको अभी तक मार्कशीट नहीं मिल पाई है, वो क्या करेंगे, सेकंड सेमेस्टर या फर्स्ट सेमेस्टर, मतलब किसी भी सेमेस्टर की मूल प्रति ले लेंगे तथा साथ ही साथ वह सरकार से गलती न होने पाए इसलिए अपने थर्ड सेमेस्टर की जो अंक पत्र है उसकी प्रिंट निकलवा कर और उसे अपने डायट प्राचार्य से अथवा अथवा प्रशिक्षण संस्था के रजिस्टर समकक्ष अधिकारी क्या करें, उसे प्रमाणित करवा ले, क्योंकि वह भी परीक्षा हॉल में प्रवेश करने के पूर्व आपका देखा जाएगा। इसके बिना परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं होगी। परीक्षा कक्ष में अभ्यर्थी अपनी आवंटित सीट पर बैठना, मतलब यदि जो आपको सीट मिलेगी उसी सीट पर बैठना है। यदि आप दूसरे सीट पर बैठते हैं या सीट अदली बदली करते हैं तो आपकी अभ्यर्थी अभ्यर्थन रद्द कर दिया जाएगा। यदि कोई अभ्यर्थी परीक्षा शुरू होने के बाद आता है तो उसे परीक्षा में बैठने की अनुमति होगी। अर्थात परीक्षा प्रारंभ होने के 10 मिनट तक का समय दिया गया है आपको परीक्षा कक्ष में प्रवेश करने का। उसके बाद अगर आप आते हैं तो आपको प्रवेश कक्ष में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। और अभ्यर्थी परीक्षा कक्ष में केवल काले बाल पॉइंट पेन का प्रयोग करेंगे और कोई अन्य प्रकार का पेन का कलम का प्रयोग करते हैं तो आपकी ओ एम आर सीट नहीं जचती। इस बात को आप ध्यान दीजिएगा, आपको काले बाल पॉइंट पेन का प्रयोग करना है। और सामग्री में क्या क्या ले जाना है, किसी प्रकार का पाठ्य सामग्री जैसे कैलकुलेटर, डाकू पेन्स, लाइट, रूलर, log table, calculator या घड़ी, सुविधा वाली घड़ी, मुद्रित तथा लिखित सामग्री के टुकड़े, अगर मोबाइल फ़ोन, पेजर, किसी अन्य प्रकार का अगर उपकरण अगर आपके पास मिलता है तो आपके अभ्यर्थना निरस्त करके आपके ऊपर उचित कार्रवाई की जाएगी। इसलिए आप सभी इस प्रकार की कोई भी आ, साथ अपने सामग्री न लेकर जाएं और परीक्षा हॉल में केवल और केवल आप प्रवेश पत्र, प्रवेश पत्र के साथ साथ जो प्रवेश पत्र में अंकित ऑनलाइन आवेदन समय पहचान पत्र था उसकी मूल कॉपी और उसके साथ साथ एक अन्य, अगर एक अन्य दस्तावेज कोई आपका हो तो भी साथ रखिएगा तथा साथ ही साथ किसी भी सेमेस्टर का अंक पत्र, और यदि अंक पत्र नहीं है तो आप क्या करिएगा, इसकी प्रिंट निकलवा के उस पर अपने डाइट के संबंधित जो रजिस्ट्रार होंगे या प्रिंसिपल होंगे उनसे आप प्रमाणित करवा लीजिएगा। उसके बाद तभी आप प्रवेश आपको परीक्षा कक्ष में मिल पाएगी। यदि किसी अभ्यर्थी के पास इसमें कोई सामान पाया जाता है, जैसे आ, किसी भी इसमें से अगर कोई भी सामान उनको उनके पास मिलता है तो उनकी उम्मीदवारी अनुचित तरीके माना जाएगा और जब्त करते हुए परीक्षा रद्द करी जाएगी और उनके ऊपर उचित कार्रवाई अर्थात एफआईआर की जाएगी। इसलिए मेरा आप सभी से ये अनुरोध है कि इस तरह से कोई भी कृत्य आप ना करें या कोई भी इस तरह से दस्तावेज परीक्षा हॉल तक न लेकर जाएं जो आपके लिए बाधा उत्पन्न करे। इसलिए आप लोग को क्या-क्या लेकर जाना है मैं पुनः बता देता हूं। पहली चीज़, सबसे पहला तो आपका प्रवेश पत्र है जो आपको लेकर जाना है। बिना प्रवेश पत्र के आप परीक्षा कक्ष में आपको प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। तो इस प्रकार हमें कह सकते हैं कि जो सबसे ज़रूरी है आपका वह है कि परीक्षा कक्ष में प्रवेश पत्र। दूसरा, परीक्षा फॉर्म आवेदन करते समय जो आपने फॉर्म में अंतिम रूप से जिस पहचान पत्र का जिक्र किया था वह पहचान पत्र, उसमें कोई भी एक driving licence, PAN card, passport, voter ID, इन चारों में से आपको कोई एक ले जाना है। और साथ ही साथ अगर प्रयास करेंगे एक और कॉपी लेके जाइएगा। और साथ में आप चाहे B.Ed हैं, बीटीसी हैं, शिक्षा मित्र हैं अथवा जो भी हैं आप, अगर आप इस परीक्षा के लिए पूरी तरह से वैलिड है तो आप अपने किसी भी सेमेस्टर की मूल प्रति साथ ही साथ यदि आपके पास किसी कारणवश मूल प्रति नहीं मिल पाती है तो उसकी छाया प्रति किंतु वह संबंधित अधिकार से जो अंकपत्र है वो प्रमाणित होना अनिवार्य है। बिना इसके आपको परीक्षा हॉल में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। और साथ ही साथ दोस्तों आपको क्या करना है, आप अपने साथ एक आधार आधार कार्ड लेते जाइएगा और एक अंतिम आवेदन ये पहचान पत्र लेते जाइएगा और साथ ही साथ दो फोटो भी आप साथ लिए रहिएगा। हो सकता है अगर प्रवेश पत्र में आपकी फ़ोटो साफ न दिखे तो भी आपके लिए समस्या हो जाएगी, इसलिए अपने साथ दो फोटो भी ले जाना ना भूलें। ये चीज़ें आप परीक्षा हॉल में ले जाइए और आराम से परीक्षा दीजिए। हम आपको उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। और फिर मैं अपने अगले वीडियो में बताऊंगा कि अभी ओ एम आर शीट को कैसे कलर किया जाता है, ओ एम आर शीट को कैसे भरा जाता है, क्योंकि वह भी आपके लिए उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि यह। इसलिए आप सभी लोग इस बात को ध्यान से समझिएगा। और मूल प्रतिकार जो मामला था, सबसे ज़्यादा ये लोग बार बार कॉल करके पूछ रहे थे सर क्या ले जाना है क्या नहीं, तो मैंने आपको बता दिया। यदि और कोई समस्या होती है आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपका जवाब देने का प्रयास करूंगा। और मैं आपकी उज्जवल भविष्य की पुनः कामना करता हूं। आप अपनी ज़िंदगी का बेस्ट दीजिए। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत। तो।